हेलो दोस्तों, welcome in our second video of Python। ठीक, लास्ट वीडियो के अंदर मैंने python का इंट्रोडक्शन दिया था कि python क्या है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, पॉपुलर क्यों है, कहाँ कहाँ आप इसकी पॉपुलैरिटी को देख सकते हैं, python की डेफिनेशन डिस्कस की थी। तो अगर आप मेरी सेकंड वीडियो देख रहे हैं तो फर्स्ट वीडियो को थोड़ा सा आप देख लें, ठीक, जिससे कि python के बारे में आपको नॉलेज हो जाएगी कि python है, हमें क्यों पढ़नी चाहिए, ये सब चीज़ें। ठीक, चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए हम python को स्टार्ट करते हैं। आज हमें देखना था कि हम python को डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। ठीक, तो ओपन सोर्स है, सीधा आप यहाँ से मैं कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ इसको, आप सीधा जाइए इसको कॉपी पेस्ट कीजिए इस लिंक को, ठीक है ना। python को आप सीधा डाउनलोड कर सकते हैं। ये देखिए आप यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर देख रहे हैं आप इसे। और यहाँ पर देखिए लेटेस्ट python रिलीज़ है 3.8.3, लेटेस्ट python 2 रिलीज़ है python 2.7.18। तो आप इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ओपन सोर्स है। यहाँ पे आप विंडो x86 64 executable installer है, यहाँ पर आप इसे क्लिक करेंगे तो ये अपना यहाँ पर इसकी python की exe file install हो जाएगी। आप इसको जाके वहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं। सिंपल आपको next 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 करना है, आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे, ठीक है ना। तो python को आप नॉर्मल इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करके देखिएगा, यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है, शेयर कर दूंगा मैं आपको नोट्स इसके, अगर आपको चाहिए होंगे तो कमेंट बॉक्स में आप अपनी मेल आईडी दे दीजिएगा, मैं वहाँ पे आपको मेल कर दूंगा, ठीक है। आप सीधा इंस्टॉल कर सकते हैं। डिफ़ॉल्ट ये सी के अंदर लेगा फोल्डर, अगर आपको इसको लोकेशन चेक करनी हो, चेंज करनी हो तो आप उसको चेंज कर सकते हैं, ठीक। अब देखिए बात करते हैं, आप इंस्टॉल कर लेंगे, नॉर्मल है, आजकल इंस्टॉल करना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। अब बात करते हैं, देखिए मैंने जैसे बताया आपको 3.x version release हुआ है, python 2.x चल रहा था अब वर्सेस python 3.x। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसके बारे में एक्सप्लेन करूँगा। देखिए होता क्या है, अब आप कहेंगे कि मान लो मैंने सी यूज़ किए, जावा यूज़ किए, बेसिकली ये ज़्यादा थोड़ा सा इसके अंदर ये चीज़ें हैं कि जो चीज़ें python 2.x में लिखा हुआ है वो कोड, वो python 3.x में ज़रूरी नहीं है कि वो रन होगा या नहीं होगा। आपको धीरे धीरे चीज़ें पता चलेंगी। python 3.0 रिलीज़ हो गया था 2008 में, and much Python 2 code does not run unmodified on Python 3। Python 3 के ऊपर रन नहीं होगा वो, आपको उसके अंदर चेंजेस करने पड़ेंगे, ठीक है ना। कुछ चेंजेस हैं, आगे चीज़ें मैं बताऊंगा, तो चेंजेस करने इतने आसान नहीं होते, उसके हिसाब से कंपाइलर के हिसाब से आपको चेंज करने पड़ेंगे। तो आप सीधा 3.x ही वर्जन यूज़ कीजिएगा। Python 2.x interpreter is different and Python 3.x interpreter is different. मतलब जो कोड आपने 2.x में लिखा है वो आप 3.x में रन नहीं कर पाओगे। मतलब ज़रूरी नहीं है कि वो रन हो जाए, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, ठीक है ना। तो कन्वर्टिंग 2.x to 3.x मैंने यहाँ पर लिखा है, converting 2.x to 3.x is checking every line of 2.x convert to 3.x is difficult, मुश्किल है, तो आप 3.x ही यूज करेंगे। The Python 2 language was officially discontinued. The Python 2 G 2.x की बात कर रहे हैं हम, is officially discontinued in 2020 and first plan in 2015। ये 2020 में इसको डिसकंटिन्यूड कर दिया गया है। Python 2.7.18 is the last Python 2.7 version. 2.7 का जो वर्जन है वो लास्ट कौन सा निकला था? 2.7.18, ठीक है ना। अब हम यहाँ पर 3. जो प्रेजेंट रिलीज है वो 3.8 के अंदर हम काम कर रहे हैं। तो आपको Python 2.x use नहीं करना है, आपको Python 3.x use करना है। ध्यान रखना है आपको इन चीज़ों का, ठीक है ना। ये चीज़ें आपको मैं बता रहा हूँ, आप यूज़ करके देखोगे आप या आप कर रहे होगे तो आप उस चीज़ को यूज़ करोगे तो आपको पता चल जाएगा। आगे मैं बताऊंगा ऐसा क्यों है, क्या उसके अंदर चीज़ें करेंगे, वो धीरे धीरे आगे यूज़ करेंगे, आगे वीडियो में आप देखेंगे। तो design by Guido van Rossum, ये तो आपको सब पता ही चल गया होगा। मल्टी पैरा डायग्राम है, फंक्शनल है, इंपेरेटिव है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है, स्ट्रक्चर रिफ्लेक्टिव है, ठीक। डेवलपर कौन है इसके डेवलपर कौन है? इसके डेवलपर हैं Python के Python सॉफ्टवेयर फाउंडेशन। और ये सबसे पहले जब आया था मार्केट में, ये 1990 में आया था, 30 साल पहले, ठीक है ना। और जो इसकी प्रेजेंट रिलीज है 24 फरवरी 2020 में आया है 3.8.2, समझ रहे हैं, यानी कि लॉकडाउन से पहले, मार्च में लॉकडाउन हो गया आपका, तो 3.8.2 24 फरवरी 2020 में आया है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप Python को जो यूज़ करना है आपको Python 3.x use करना है, ठीक, समझ आई बात। अगर आपको Python के बारे में जानना है, उसके ट्यूटोरियल देखने हैं, तो आप कोशिश कीजिए कि जो Python के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हैं वो आप देखिए, ठीक है ना। वैसे तो Python का बहुत सारा मटेरियल है, हर चीज़ नेट पे अवेलेबल है। यहाँ पर ये Python के ऑफिशियल्स कुछ डॉक्यूमेंट हैं, ट्यूटोरियल्स हैं, यहाँ पर आप इसको देखेंगे तो कोई गलती नहीं है इनके अंदर, ये बिल्कुल सही है। आप इनको पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक। तो ट्यूटोरियल हैं इसके जो बेसिकली हैं, आप इनको यूज़ कर सकते हैं, ठीक, आप देख सकते हैं इनको। अब बात करते हैं, देखिए आपको इंस्टॉल नहीं करना है तो आप Python ऑनलाइन कंपाइलर यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं REPL ज़्यादातर यूज़ करता हूँ। तो दो साइट्स हैं मेरे पास, एक http glo.io और repl.it। Simple सा कुछ नहीं है, आपको गूगल पे अपना सर्च करना है Python ऑनलाइन कंपाइलर 3. देखिए मैंने सर्च किया हुआ 3.7 REPL मैं यूज़ ज़्यादातर करता हूँ, 3.x आप यूज़ कर सकते हैं। ये आपका लोड हो रहा है, ठीक है ना। तो देख रहे हो आप कि ये लोड हो रहा है और यहाँ पर आप अपने Python के कोड को रन कर सकते हो। सीधा आप ऑनलाइन यूज़ करिए, ठीक। ये आसान है, सिंपल है, अपना अपना आप उसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसको ऑफलाइन को यूज़ नहीं करना चाह रहे हैं या इंस्टॉल नहीं करना चाह रहे हैं तो आप ऑनलाइन कंपाइलर लीजिए, साथ में मेरी वीडियो देखिए और हम अपना कोड को रन करते हुए चलेंगे। मैं आपको समझाता हुआ चला जाऊंगा। नेक्स्ट वीडियो में हम डेटा टाइप और प्रोग्रामिंग शुरू करने वाले हैं, ठीक। यहाँ तक मैंने थोड़ा सा एक्सप्लेन किया है आपको, ठीक है। Python online compiler, offline compiler के बारे में इंस्टॉल करना चाहें इंस्टॉल कर लीजिए, और नेक्स्ट जो वीडियो आएगी उसके साथ साथ हम यूज़ करते हुए चलेंगे, Python की प्रोग्रामिंग करते हुए चलेंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाता हुआ चलूँगा कि आपको कैसे कैसे करना है। फिलहाल मैं यहीं रोकता हूँ अपनी वीडियो को। इंस्टॉल कर लीजिए, देख लीजिए, पढ़ लीजिए, पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, ताकि आपको हमारे जो और भी वीडियोज़ आएँ, हमारे इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ आती हैं, कोर्स के लिए आती हैं, ठीक, वो आपके पास आता रहे, ठीक है। तो आपको अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिएगा, पढ़ना हो तो नेक्स्ट वीडियो का मेरा इंतज़ार कीजिए। मैं नेक्स्ट वीडियो जल्दी लेके आ रहा हूँ और उसके अंदर हम प्रोग्रामिंग करेंगे। Thank you so much.